जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे। अभी सुबह का टाइम है और 25 दिसंबर का दिन है। 25 दिसंबर को क्रिसमस डे मनाया जाता है और इस दिन सभी जगह छुट्टी रहती है, ये तो सभी जानते हैं। लेकिन आज के दिन हमारे हिंदू कल्चर में तुलसी दिवस भी मनाया जाता है। तो मैंने थोड़ी बहुत डेकोरेशन क्रिसमस की भी की है, क्योंकि मैं कोई कट्टर हिंदू नहीं हूँ। मेरा मानना है कि अगर कि कोई ऐसा इंसान जो ह्यूमैनिटी के लिए अपनी जान दे रहा है तो उसको रिस्पेक्ट देनी चाहिए। तो ये देखिए मेरे प्रभु, अभी अशुद्धि के दौरान मैंने उनको बिल्कुल भी छुआ नहीं और मेरे हस्बैंड ही अभी तक पूजा कर रहे थे तो वो नहला धुला नहीं पाते हैं, तो आज मैं जा रही हूँ उनका श्रृंगार करने। यहाँ मेरी पूजा संपन्न हो चुकी है और मैंने अपने तीनों लाला राधा रानी का श्रृंगार कर दिया है। तुलसी पूजन दिवस है तो मैं थोड़ा सा आज तुलसी माता की भी पूजा अर्चना करूंगी। यहाँ पे मैंने उनको दूध और बिस्किट का सुबह सुबह भोग लगा दिया है और ये देखिए मेरे छोटे लाला रेडी हो गए हैं। बहुत ठंडक है, लेकिन क्या कर सकते हैं, मैं जितना हो सकता है उतना मोटा ड्रेस अपने प्रभु को पहनाती हूँ। यहाँ मेरी राधा रानी भी तैयार होके बैठ गई हैं। तीन दिन बाद आज उन्होंने स्नान किया है, क्योंकि मैं तीन दिन उनको नहीं छू सकती थी। बहत्तर घंटे तक छूना वर्जित होता है, तो आज मैंने बहत्तर घंटे बाद उनका श्रृंगार किया है। तो कैसे लग रहे हैं मेरे प्रभु बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में। और मेरी राधा रानी के लिए अभी मुझे लगता है और ड्रेस लानी पड़ेगी, क्योंकि इतने में काम नहीं चल रहा है। यहाँ मेरी तुलसी माता विराजित हैं, बाहर विराजित किया है मैंने उनको, क्योंकि अंदर मुरझा सकती हैं। इनकी आज मैं पूजा अर्चना करने के बाद अब जा रही हूँ भोग की तैयारी करने। आज मैं जा रही हूँ बेसन के गट्टे की सब्जी बनाने, जिसमें बेसन को हम गूँथ कर बॉईल करके उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके फिर उसकी सब्जी बनाते हैं। वही सब्जी बनाने जा रही हूँ। वैसे तो ये सब्जी मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ पसंद नहीं वो घर में बनना ही बंद हो जाए, तो मैं बना देती हूँ। तो इसलिए साथ में मैं चटनी भी तैयार कर रही हूँ, ताकि अगर मेरे हस्बैंड को सब्जी पसंद ना आए तो वो चटनी भी साथ में उनको मिल जाएगी। आदमी और कोई भी वो खाने पीने में थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेना चाहिए। और साथ में मैं अपनी बच्ची के लिए थोड़ी सी दाल भी बना रही हूँ। यहाँ मैंने चटनी पीसने की तैयारी कर ली है और मेरे गट्टे भी ऑलमोस्ट उबल कर अच्छे खासे पक गए हैं। तो अब मैं उनको कट करूँगी छोटे-छोटे पीसेस में, फिर सब्जी बनाऊँगी। वैसे तो आज त्यौहार का दिन है, पच्चीस दिसंबर के दिन काफ़ी कुछ है, तो आज मैं रोटी नहीं निकालूंगी, पूड़ी ही निकालूंगी। पूड़ी निकालने के बाद अपने ठाकुर जी को भोग लगाऊंगी।
ये मैंने अपने सारे गट्टे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया और ये मेरी पूड़ी भी बन गई है। अब जा रही हूँ भोग लगाने। मेरे प्रभु का भोग लगाने के बाद अब क्योंकि आज छुट्टी का दिन है और आज के दिन तो घूमने फिरने के लिए सभी जाते हैं तो हम भी जाते यहाँ लखनऊ में बहुत सारे मेले लगते हैं। लखनऊ महोत्सव, यूपी महोत्सव, हस्तशिल्प महोत्सव, उत्तराखंड महोत्सव, इन्हीं में से एक बहुत ही विख्यात मेला लगता है हमारे लखनऊ में, जिसको हम कतकी मेला कहते हैं बुढक्की का मेला भी बोलते हैं इसको। देखिए यहाँ पर कितनी भीड़ है। तो आज हम इसी मेले में घूमने आए हैं, क्योंकि ये मेले में हम नहीं आ पाते हैं ना, मेरे हस्बैंड की छुट्टी नहीं होती। तो मैंने कहा चलिए आज 25 दिसंबर की छुट्टी है तो आज यहीं पे घूमते हैं। यहाँ पर मैनेजमेंट तो खैर अच्छा है, लेकिन 25 दिसंबर के कारण यहाँ बहुत भयंकर भीड़ है। कतकी का मेला जो है वो कार्तिक मास के गंगा स्नान के कारण लगाया जाता है, लेकिन शायद ये मेला कई जगह से होकर आते आते यहाँ पे देर हो जाती है। तो अभी ये मेला यहाँ पे पंद्रह दिसंबर के बाद लगना शुरू हुआ है। ये मेला पहले हमारे डालीगंज पुल पे लगता था, जहाँ पे सिर्फ ज्वेलरीज, बैंगल्स वगैरह बिकती थी, तो ज़्यादातर कॉलेज गोइंग लड़कियाँ ही इस मेले में जाती थी। लेकिन योगी आदित्यनाथ जी के आने के बाद कुछ चीज़ें बदली और अब ये मेला हनुमान सेतु में गोमती के किनारे लगता है और बहुत बड़ा लगता है। और यहाँ पे अब बहुत ही हाई क्वालिटी की क्रॉकरीज बहुत ही अच्छे रेट में, मतलब बजट में मिल जाती है। मतलब आप समझिए कि अगर कोई चीज़ शॉप में बारह सौ की है तो यहाँ छः सौ में आराम से मिल जाती है, छः सौ की है तो तीन सौ में आराम से मिल जाती है। तो ये मेला मैं हर साल आती हूँ क्योंकि यहाँ पे बहुत ही यूज़फुल चीज़ें मिलती हैं। लखनऊ महोत्सव में तो चीज़ें बहुत महंगी होती हैं, तो कई बार सोचना पड़ता है कि क्या ख़रीदें क्या ना ख़रीदें। अब यहाँ पर मैं आई हूँ थोड़ा सा नाव का मन, वो नाव वगैरह बोटिंग वगैरह करने के लिए। यहाँ पे वैसी वाली बोटिंग नहीं होती है जो हम पैर से नाव को चलाते हैं, चप्पू वाली होती है। तो थोड़ा बहुत इंजॉय करने के बाद मैंने कुछ ख़रीदा नहीं है क्योंकि बहुत भीड़ थी और ऑलरेडी मैं इतना इतनी बार आई हूँ कि मैंने ज़रूरी चीज़ें सब ले ही ली हैं। तो अब हम निकल रहे हैं घर के लिए। अपना ध्यान रखिए। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।